क्या आप लोग iPhone 13 लेना चाह रहे थे बट अभी तक आपने purchase नहीं किया है हो सकता है budget का मसला हो या फिर कुछ और दिक्कते हो अगर आपके सामने कुछ इस तरीके की दिक्कत आ रही कि आपको budget maintain नहीं हो पा रहा है आपका तब यहाँ पर हम आपके लिए लेके आए हैं best offer जहां से आप बहुत ही आसानी से EG EMI यानि installment पे आप iPhone 13, Pro, Pro Max, iPhone 13 purchase कर सकते हैं पर आपको 182 रियाल पर मन देना पड़ेगा कहीं पर आपको 218 रियाल कहीं पर आपको 100 रियाल में ही आपका काम हो जाएगा तो आपको किस तरीके से purchase करना है और कहां से purchase करना है किस तरीके से आप EG EMI पे ले सकते हैं कोई भी device अगर आप से भी को जानना इसके बारे में तो आप इस वीडियो को last तक देखते ही है असलाम अलेकुम आप देख रहे हैं मांटे कोट मैजा फरकान चलिए स्टार्ट करते हैं हम बात करें आइफून 13 प्रो या फिर प्रो मैक्स या फिर आइफून 13 13 मिनी इसमें से अगर आप कोई भी device लेना चाहा रहे हैं इंस्टालमेंट पे तो आपके पास में पहला आपसंस है जरीर बुक इस्टोर जरीर बुक इस्टोर से आपको 218 रियाल पर मन्त EMI पे आपको मिल जाएगा अगर आपके पास में वहाँ पर कोई भी financial service से या फिर credit card का आपसंस है तो आप यहां से purchase कर सकते हैं अब अगर आप इससे कम रेट में जाना चाहरे हैं 182 रियाल पर मन्त के हिसाब से तो आपको बिजिट करना पड़ेगा आपको पता है extra shopping center है जो की सौधी अरब में आपको कतर कोईट में भी लगबग आपको मिल जाएगी वहाँ पर से भी आप purchase कर सकते हैं बट अगर आप extra से purchase करना चाहरे हैं तो यहाँ पर आपका तसहील में registration होना जरूरी है अगर तसहील की ओर से आप approved हो जाते हैं तब आप कोई भी device बहुत ही आसानी से purchase कर सकते हैं अगर तसहील की ओर से आपके पास में कोई भी ऐसी update नहीं है कि आप वहाँ पर उनकी criteria को match करते हैं तब यहाँ से आप iPhone 13 या फिर 13 Pro या फिर Mini कोई भी device आप installment पे नहीं ले पाएंगे वो भी आप extra के website से या extra के store से बट यहाँ पर हम जो आपको बताने वाले हैं आपके पास में best option हो सकता है आप में से काफी सारे लोग ऐसे हैं जो उस company की sim यूज करते हों और sim यूज करने के साथ साथ में उसमें से कोई भी एक ऐसा plan हो जो क्राइटरिया को match करता है उस plan को आपने subscribe किया हो जी अगर हम बात करें यहाँ पर company की तो यहाँ पर company है HTC साथी टेलिकाम company है जहां से आप उनकी अगर कोई भी पोश्ट पेट sim यूज कर रहे हैं तब आप बहुत ही आसानी से device को आप purchase कर सकते हैं यहाँ पर अगर आप मुफोत्तर मैक्स यूज करते हैं तो आप यहाँ पर आपके पास में options है कि आप device iPhone 13 Pro and iPhone 13 Pro Max आप मैक्स मुफोत्तर मैक्स जो है subscription जो plan है अगर वो यूज करते हैं तो आप उसके साथ में iPhone 13 Pro and 13 Pro Max purchase कर सकते हैं तो अगर हम बात करें कि इसकी आधिकतर detail या फिर इसके ज़्यादा जानकारी किस तरीके से ले सकते हैं या फिर हमें कितना EMI देना पड़ेगा किस तरीके से calculate कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं HTC की website पर और चेक करते हैं कि क्या क्या detail क्या क्या update यहाँ पर देनी पड़ेग आप देख सकते हैं कि हमा चुके हैं HTC की website पर और यहाँ पर iPhone 13 Pro and 13 Pro Max on us with मुफोतर Max यानि कि जो भी मुफोतर Max का plan यूज करते हैं वो यहाँ से purchase कर सकते हैं अगर आप मुफोतर Max नहीं यूज करते हैं तब आपके पास में भी यहाँ पर आपको absence मिलता है iPhone 13 available now is easy air installment यहाँ पर आप more पर भी क्लिक कर सकते हैं तो पहले हम चेक करते हैं मुफोतर Max वाले plan को यहाँ मूर पर क्लिक करते हैं तो मैक्स पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको iPhone 13 Pro के टाफ फीचर यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं जहाँ पर आपको 6.1 इंच स्क QCD and front camera भी आपको 12 MP sl 3D मिलता है रैम की बात करें तो यहाँ पर 6GB रैम मिल जाती इन्टर्नल कीफिशिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको four types में मिल जाती है इन्टर्नल के फिस्टी 128 GB 256 GB 512 GB and 1 तेरा भी आपको मिल जाती है अगर बात करें color की तो यहाँ पर silver, graphite, gold and pacific blue color आपको मिल जाएंगे support sim की बात करें तो यहाँ पर support e sim करता है अगर यहाँ पर बात करें price की तो यहाँ पर आप देखते है cash price 128 GB का अगर case price की बात करें 4,699 रियाल की है अगर 256 GB की बात करें तो 5,169 रियाल की है अगर 512 GB की बात करें तो 6,149 रियाल है अगर 1 टेरा की बात करें तो यहाँ पर 7,099 यानि की 7,100 का आपको पढ़ जाएगा बट अगर आप इसी डिवाइस को लेना चाह रहे हैं इस्टालमेंट पर तो आपको थोड़ा से नीचे स्क्रॉल करना होगा स्क्रॉल करने के बात में यहाँ पर आप देखते हैं मुफुत्तर max का आपसंसा आप इसको select कर लिजिए सेलेक्ट करने के बाद में इसमें से आप कोई भी डिवाइस को एक सेलेक्ट कर लिजी जो भी आपको लेना है मान लिजे 512GB लेना है और EMI आप देखते हैं contract period 18 month, 24 month and 12 month है यहाँ पर आप देखते हैं कि installment program आपको दिखायत हो जा रहा है बट यहाँ से आपका selection नहीं हो पा रहा है more information about device monthly install, subscribe now in HTC protect service and protect your device यहाँ पर आप देखते हैं कि 256GB and 24 month या फिर 12 month या फिर 128GB सेलेट करते हैं बट कि यहाँ पर मुफोतर max के साथ में ऐसा plan दिख नहीं रहा है क्योंकि यहाँ पर जो device दी गई है iPhone 13 Pro है और यहाँ पर अगर हम बात करें return आके कि कौन सी device आपको बताया जा रहा है मुफोतर max के साथ में आप ले सकते हैं pro and 13 pro max है जो कि आप मुफोतर max के साथ में पर्चेज कर सकते हैं बट यहाँ पर select नहीं हो रहा है तो चली चलते हैं iPhone 13 पर और वहाँ पर देखते हैं कि उस्टाफ फीजर iPhone 13 6.1 इंच डिश्पिले है आइस 15 back camera 12 megapixel 12 megapixel front camera 12 megapixel RAM 4GB आपको मिलती है internal capacity आपको 128 GB, 256 GB, 512 GB support e-sim, color midnight, starlight, pink, blue and red color आपको यहाँ पर मिल जाएंगे यहाँ पर case price दिये हुए हैं लगलग maximum 5,229 दिया लें अब यहाँ पर अगर आप मुफोतर 2 यूज करते हैं और यहाँ पर लेने चारें 128 GB 18 month contract है तो यहाँ पर आप minimum 25 रियाल पर मत की हिसाब से device को purchase कर सकते हैं और यहाँ पर down payment आपकी 0 हो जाएगी कोई भी down payment नहीं पड़ेगी packet बात करें मुफोतर 2 है यहाँ पर monthly payment की बात करें 228.75 रियाल हो जाएगा contract period 18 month हो जाएगा तरीके से बहुत ही आसानी से इस device को select करके और purchase कर सकते हैं मुफोतर 2 के plan के साथ में बट अगर आपको मुफोतर max के साथ में आप कोई भी SIM यूज करते हैं या फिर मुफोतर max का plan आप यूज करते हैं तो आपको निरास होने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर अगर company ने बोला है कि हम आपको iPhone 13 pro and 13 pro max मुफोतर max के साथ में दे रहे हैं तब यह जरूर कोई भी absence है कि आप उनके store पर जाएंगे तब यह आप उसे purchase कर सकते हैं तब आप store पर जाके इसकी detail ले सकते हैं बट यहाँ पर आपको maximum minimum minimum जो भी आपका payout बनता है यानि 25 रियाल पर मंत आप pay कर सकते हैं यह आपके लिए easy होगा 18 महीने का contract period और आप device आसानी से ले सकते हैं ऐसा कोई भी बंदा नहीं है जो 25 रियाल पर मंत नहीं दे सकता है अगर आप device लेना चाह रहे हैं तब आसानी से ले सकते हैं आप 13 से related details जहां पर आप easy installment पर डिवाइस को purchase कर सकते हैं minimum 25 रियाल पर मंत maximum 218 रियाल पर मंत की हिसाब से आप device को purchase कर सकते हैं अलग अलग इस्टोर से अलग अलग कंपनियों पर अलग अलग रेट दिये गए हैं अगर आप तो भी को वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करके सेर ज़रूर कर जिया कर चैनल पर नहीं चैनल को subscribe कर लिजिए subscribe करने के साथ साथ में बेल आइकन का बटन दबाना न बोले ताकि में जब भी हो लाइब या फिर upload को कोई नहीं वीडियो तब आपको उसका notification में जाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसने अपडेट के साथ मैं thanks for watching this video stay tuned with aman take word